नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी, मैं मैनपाल कश्यप। इस समय Indri में मौजूद हैं और इनोल इनेलो कार्यकर्ताओं की एक मीटिंग चल रही है। क्यों चल रही है उसी को लेकर बातचीत करेंगे Yashveer Rana जी, जो जिला अध्यक्ष हैं इनेलो पार्टी का, उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। जो आज Indri में मीटिंग हुई है उसको लेकर आप क्या कहेंगे, क्या मीटिंग का एजेंडा था सर?
आज की मीटिंग का एजेंडा, हमने अपनी जो Pariwartan yatra दो तारीख को तो करनाल जिला के अंदर एंटर होगी और बारह तारीख को Indri हल्का के अंदर हमारी यात्रा एंटर होगी। उसके बारे में हमने आगे अपने रूट के मुताबिक अपनी तैयारियों का जायज़ा लिया और तैयारियों के मुताबिक हमने अपने नेताओं की ड्यूटी लगाई, किसकी कैसे ड्यूटी है, यात्रा को किस प्रकार से सुचारू रूप से चलाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा आदमी कितने हो सकें और यात्रा में जो आए हुए हमारे साथी होंगे, हमारा जो संगठन है, उनका किस प्रकार मेहमानाबाजी की जा सके। आज इस बारे हमने Indri हल्का की मीटिंग ली है। हमारे प्रधान भरत मडान जी, आदरणीय जयप्रकाश कंबोज जी, जैसे हमारे पवन चौगामा जी हैं, ओमवीर जी हैं डबकोली, विशेष तौर से हमारे सारे वर्कर आए हुए हैं और सभी को हमने जिम्मेवारी सौंपी है कि ताकि ये यात्रा हरियाणा प्रदेश के अंदर, ये सीएम सिटी है, हरियाणा के अंदर जो मेन पड़ता है, यहाँ हमारी यात्रा बिल्कुल सफलतापूर्वक जिस प्रकार पीछे हमारे को रिस्पांस मिल रहा है, उसी रिस्पांस के द्वारा हम यहाँ अपनी यात्रा निकालें। आने वाला समय इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का है, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का है, भाई अभय सिंह चौटाला का है। आने वाला राज हमारा होगा। हमारा कार्यकर्ता अपना दृढ़ निश्चय के साथ जिस प्रकार से हम यात्रा को चला रहे हैं और पच्चीस सितंबर पे जो इसका समापन होगा, आप लोगों से भी मैं प्रार्थना करता हूँ हमारी ये कवरेज पच्चीस सितंबर की दिखाना और हमारी कवरेज जो यहाँ जिला करनाल के अंदर दस दिन चलेगी, दो तारीख से तेरह तारीख तक। आ मैं आप सभी से, आप इसके माध्यम से आपसे अनुरोध करता हूँ कि हमारी यात्रा का प्रचार और प्रसार आप भी करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, ये जो Pariwartan yatra निकाली जा रही है, किसके नेतृत्व में निकाली जा रही है और क्यों निकाली जा रही है, क्या इसका मकसद है?
Pariwartan yatra का तो परिवर्तन लाना होता है। हमारे नेता कहते हैं परिवर्तन लाने में जिस प्रकार से हम दिन में कहीं जाते हैं या रात में कहीं बैठते हैं या किसी सगाई में, किसी ब्याह में, किसी मरने में भी जाते हैं, वहाँ इस बात का परिवर्तन का जिक्र करो, परिवर्तन करो, परिवर्तन करो। चाहे वो कांग्रेसी है, चाहे वो बीजेपी का है, अपने दिमाग में जब उसके जाएगी परिवर्तन करना, वो रात को जाएगा जब अपने घर अपनी बीवी को भी ये कहेगा कि परिवर्तन करो। उनकी ये कमांडो जो फोर्स है ये यही कार्य करेगी और आने वाले टाइम में हरियाणा प्रदेश ही नहीं पूरे देश के अंदर परिवर्तन लाएगी हमारी यात्रा। चौधरी देवीलाल ने बहुत पहले एक Pariwartan yatra सरसा से दिल्ली तक निकाली थी, उसके बाद परिवर्तन आया था, पूरे देश के अंदर सरकार बदली थी, वही टाइम दोबारा आने वाला है।
तो यात्रा कब से शुरू हुई और कब इसका समापन कहाँ होगा?
यात्रा जो सिंगार गांव से शुरू हुई थी और इसका समान सम्मान दिवस 25 सितंबर जो है कैथल के अंदर जो स्थान हमने तय किया है, कैथल की मंडी में 25 सितंबर के अंदर इसमें बहुत बहुत बड़े नेता आएंगे और वहाँ इसका समापन किया जाएगा। आप हमारी रैली को भी देखने आना, मैं आपसे अनुरोध करूंगा, आपसे प्रार्थना भी करूंगा।
सर, हल्के में कितना मतलब कितनी तैयारी है Pariwartan yatra को लेकर, कितने उत्सुक हैं लोग?
Pariwartan yatra के उत्सुक तो आप ही दिखा सकते हैं, हम जबान से कुछ कह दें उस बात का पता नहीं लगता। जिस प्रकार से लोगों का उत्साह है, हमारे उत्साह को आप ज़्यादा दर्शा सकते हैं, हमारे कहने से कुछ नहीं बनता। जो आप दर्शाएंगे तो सच्चाई, आप सच्चाई आग लोगों के आगे पेश करो, अपने आप ही हमारी यात्रा का पता चल जाएगा भाई कितना सम्मान ये मतलब करते हैं अभय सिंह चौटाला जी का, आदरणीय ओम प्रकाश चौटाला जी का। ओम प्रकाश चौटाला जी का हमारे पीछे हाथ है, भाई अभय सिंह जी पीछे हाथ है, उन्हीं की देखरेख में सारी यात्रा चल रही है, उन्हीं की देखरेख में सारा काम हो रहा है।
तो Indri हलके में कहाँ स्वागत होएगा?
Indri हलके में हमारा स्वागत तो करनाल में रात को यात्रा जाट भवन में ठहरेगी, करनाल हलका करके। करनाल हलके से Indri हलके में यहीं जो कुंजपुरा रोड से एंट्री होगी वहीं से स्वागत किया जाएगा Indri हलके का। और शुरू में जिले करनाल का स्वागत वहाँ कोंड में किया जाएगा, पूरे जिले के वर्कर जाएंगे।
अच्छा सर, जिस तरीके से बाढ़ का, का जो कहर है Indri हलके पे, यानी काफ़ी जो ज़िले थे वो भी प्रभावित हो चुके हैं, फसलें काफ़ी ख़राब हो गई है, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
बाढ़ के उसमें हम सारे साथी बाढ़, बाढ़ में बयान हमने राशन भी वितरित करवाया है, हम वहाँ गए भी हैं, हमने जायजा भी लिया है। हमारे नेताओं ने ऊपर रिपोर्ट भी ये करी है भी लोगों का नुकसान भरपाई मकान की, किसी की दुकान की, किसी के घर की और किसी के खेत की जो खराबा हुआ है वो कम से कम पचास हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से सरकार उसको वहन करे। और ये किसान की पार्टी है, मजदूर की पार्टी है। सबसे पहले किसान की और मजदूर की जो बात की थी चौधरी देवीलाल ने की थी, आज चौधरी अभय सिंह चौटाला करते हैं। जो भी उन्हें निर्देश देते हैं वो ओम प्रकाश चौटाला जी देते हैं।
तो सर, करनाल में मुख्यमंत्री आए हुए हैं और लोगों का आरोप है कि करनाल में मुख्यमंत्री आके चले जाते हैं, लेकिन जो बाढ़ से प्रभावित हुए हैं लोग उनके बीच क्यों नहीं गए, क्या कारण है?
ये तो देखो बीजेपी वाले कार्यकर्ताओं से शायद पूछोगे आप, शायद ज़्यादा उससे अच्छा रहेगा। आज भी मुख्यमंत्री जी कल रात से यहीं हैं और मुख्यमंत्री जी को मिलने के लिए आगे तीन तीन चार चार डीएसपी और एसपी खड़े हो जाते हैं। मुख्यमंत्री का क्या पता है, आज खुला दरबार लगा रहे हैं। खुला दरबार चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी का था। गांव में जाते थे, गांव में बैठते थे। आपका जैसे Indri हलका है, आपके Indri हलके में पचास गांव हैं, साठ गांव हैं, उनके पास कोई नहीं होता था, फोर्स दूर होती थी। हर एक आदमी गांव वाइज बुलाते थे, आपके गांव में क्या कमी है, बयाने में क्या लगना है, शेरगढ़ टापू में क्या कमी है, किस चीज़ की गली की नाली की कोई पुल बनना है, वो सीधी संवाद करते थे लोगों से। ये तो अब फोर्स आगे खड़ी रहती है, किसी को मिलने नहीं देते। एक नाम का मतलब दरबार और संवाद करते हैं, इनका कोई धरातल पे कुछ नहीं है।
और भी नेता मौजूद हैं जो हल्का अध्यक्ष हैं भरत मडान जी, उनसे जानने की कोशिश करेंगे और उनके पास भी काफ़ी जिम्मेवारी, हल्के की बड़ी जिम्मेवारी मिली है और जिम्मेवारी जैसे मिली है तो क्या कहेंगे परिवर्तन जो यात्रा निकली हुई है उसको लेकर किस तरह तरीके से स्वागत की तैयारी को लेकर आप उत्सुक हैं?
करनाल जिले में पांच हलके हैं और जो पांचवा हलका बनेगा इस यात्रा में वो Indri बनेगा और हमारा पूरा ये कर्तव्य बन, बन, बनेगा कि हमें अपने हलके में पिछले चार हलकों से उन्नीस से इक्कीस करके दिखाना है। तो हमने उसी तरह से योजना बनाई हुई है और आज हमारे प्रधान जी आए थे, इनके मार्गदर्शन में आज एक मीटिंग हुई है। इन्होंने जिस जिस कार्यकर्ता को जो ड्यूटी लगाई है हम सब उसका वाहन करेंगे।
क्षेत्र के कार्यकर्ताओं से क्या अपील करेंगे आप?
हम क्षेत्र के कार्यकर्ताओं, पहले तो मैं जो हमारे यहाँ कार्यकर्ता बैठे हैं, मैं इनसे अपील करूँगा कि जो भी आसपास के दस दस पंद्रह पंद्रह गांव हैं वहाँ जाएं, गाड़ियों में दो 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 का तीन तीन गाड़ियों का एक समूह बना के हर गांव में जाएं, क्योंकि हमारी जो यात्रा चलेगी वो करनाल से चौगामा चलेगी, उस रोड पे चलेगी और उस रोड के कार्यकर्ताओं पे तो हम बाई फेस हम खुद जाएंगे, परंतु जो दूसरे गाँवों के हैं उन प्रधान जी ने यात्रा लगाई है कि जो हमारे Indri से इस साइड के गाँव हैं यहाँ भी हम दस से पंद्रह गाड़ियों का एक काफिला निकाल लेंगे जो हर गाँव में जाके उन लोगों को वहाँ आने के लिए प्रेरित करेगा। और जो हमारे नेता कह रहे हैं कि परिवर्तन करो, परिवर्तन करो, परिवर्तन का मेन मकसद यही है कि सरकार को यहाँ से हटाओ, उखाड़ फेंको और गरीब और मजदूर की सरकार लाओ। और यही मैं कहना चाहता हूँ कि जब ये सब परिवर्तन पर लगेंगे तो वाकई में परिवर्तन होकर रहेगा।
क्या बदलाव जरूरी है?
बदलाव इस, इस समय की भारी मांग है कि बदलाव और परिवर्तन बहुत ज़रूरी है।
तो आमजन परेशान है,
ये तो आप खुद जान सकते हो, मेरे कहने से नहीं आपको पता लगेगा, आपको खुद पता है कि आम जन इतना परेशान है। अभी आप थोड़ी देर पहले खुद ही बात हो रही थी, पीसीएम करनाल आते हैं और बाढ़ग्रस्त जो हमारे बावन से तिरपन गांव हैं जो पूर्णतः प्रभावित हैं, वैसे तो Indri हलके के सारे ही प्रभावित हैं, पर बावन से तिरपन गांव तो ऐसे हैं जो बिल्कुल साफ हैं और वहाँ भी हमारे सीएम साहब करनाल में आके चला जाते हैं और वहाँ तक आना पसंद नहीं करते। तो मैं तो कहूँगा फिर ये किसान मजदूर की सरकार नहीं है।
क्या Indri क्षेत्र के अनदेखी मानते हैं आप उसको?
Indri क्षेत्र की तो आप देख पहले ही बहुत बड़ी अनदेखी थी और इस फ्लड के बाद तो अब पता लगेगा कि कितनी बड़ी, क्योंकि इस फ्लड से पहले तो कुछ तीस से चालीस परसेंट सड़कें ठीक थी, परंतु अब ऐसा हो गया है कि सिर्फ एक से दो परसेंट सड़कें ही ठीक रह गई हैं। सड़कों पे लोगों का चलना भी अब दुश्वार हो गया है। आप देखोगे कि पिछले पाँच से सात दिन पहले से पानी उतर गया है, परंतु अब भी Indri से कई गाँवों का लिंक कटा हुआ है। जैसे कि कल ही देखा होगा आपने, जो बयाना की तरफ नहर है, इसमें पानी पुल अभी बना नहीं है और पानी छोड़ दिया गया है और बयाना से Indri के लोगों का लिंक टूट गया है और उनकी हद आधे यानी सेवेंटी परसेंट ज़मीन नहर से इस साइड है और थर्टी परसेंट उस साइड है। तो आप देखोगे कि जिनकी सत्तर परसेंट ज़मीन नहर के पार है तो वो कैसे आएंगे। अब उनको पंद्रह से बीस किलोमीटर का चक्कर काट के आना पड़ रहा है। तो आप खुद देखोगे भी Indri हल्के की कितनी व्यवस्था का सामना करना पड़ रहा है।
इनेलो कार्यकर-, कार्यकर्ता जयप्रकाश काम्बोज भी हमारे साथ मौजूद हैं। जयप्रकाश जी, क्या कहेंगे, किस तरह से आप देखते हैं Pariwartan yatra को?
परिवर्तन का मतलब होता है कि जो मौजूदा व्यवस्था है उस व्यवस्था में परिवर्तन करना है। आज जो सरकार है वो पूंजीपतियों की सरकार बन के रह गई है और उससे महंगाई बढ़ी है। आम जन महंगाई से दुखी है और शासन और प्रशासन दोनों ही पूरी तरह से फेल हो चुके हैं। प्रशासन की तो यह हालत है कि मैंने अपनी फेसबुक पे ये लिखा कि मैं एक लाख रुपए इनाम दूंगा, मेरा एक जायज़ काम है। कोई भी कार्यकर्ता जो ये समझता है कि उसकी सरकार है वो मेरा काम करा दे और एक लाख रुपया अपना इनाम का ले ले।
जी, जी।
एक भी व्यक्ति ने ये नहीं कहा, एक भी व्यक्ति ने ये दावा नहीं किया कि मैं करा दूंगा।
हम्म,
आप ये देख लो, ये हालत है। और जिस प्रदेश की प्रशासन व्यवस्था ठप हो गई हो उसमें शासन का तो कोई अर्थ ही नहीं रह जाता।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए मौजूदा सरकार को तो खुद ही सरकार से अपने आप को अपदस्थ कर लेना चाहिए और चुनाव करा देने चाहिए। ये कोई सरकार नहीं है, मात्र घोषणाओं का पिटारा है। नई नई योजना लाते हैं, लोगों को उनमें उलझा के रखते हैं, कभी धर्म के नाम पर तो कभी योजनाओं के नाम पर। आम आदमी को समझ में नहीं आती कि उसने कहाँ जाना है, क्या करना है। बेरोजगारी कितनी होगी, असमानता कितनी होगी, गरीबी कितनी होगी। इस देश में ये कहते हैं कि अस्सी करोड़ लोगों को अनाज देना पड़ता है, और अनाज उन लोगों को देना पड़ता है जो कमा करके नहीं खा सकते। उसी की वजह से उसको ये समझिए कि वो बेरोजगार हैं बेचारे, जिनको अस्सी करोड़ लोगों को ये अनाज देने का काम कर रहे हैं। कोई भिखारी थोड़ी है वो, वो इस प्रदेश के देश के नागरिक हैं। उनको कर्म काम उनको मिलना चाहिए ताकि वो कमा करके अपने स्वाभिमान का जीवन व्यतीत कर सके। क्योंकि लोकतंत्र में, एक ऐसे देश में जिसमें गणतंत्र है, लोकतंत्र है, जिसमें चुनाव के द्वारा सरकारें चुनी जाती हैं, तो उसमें सबसे बड़ी बात यही आ जाती है कि वहाँ पर जो लोग हैं वो स्वाभिमान का जीवन जिए। कोई राजा नहीं है, सबके सब चुने हुए हैं। आगे कौन चुना जाएगा, उससे आगे कौन चुना जाएगा या पहले कौन चुना जाएगा, ये कोई अर्थ नहीं रखता। लोकतंत्र कायम रहना चाहिए और लोकतंत्र तभी कायम रहेगा जब लोग जो शासन में बैठे हैं वो अपने आप को राजा समझ करके लोगों का सेवक समझे।
तो शेड्यूल बता दीजिए थोड़ा सा।
शेड्यूल का ये है, आईटीआई चौक पे बारह तारीख को हम रिसीव करेंगे चौधरी अभय सिंह चौटाला जी के द्वारा जो Pariwartan yatra चल रही है।
हम्म, हम्म। बारह तारीख में एंट्री का Indri में करेगा।
हाँ जी, आईटीआई चौक पे हमारा जो साइड में
उसके बाद Indri में एंट्री होएगी।
बसंत विहार है, वहीं से उस लाइन पे चलेंगे हम आगे, वहाँ से चलेंगे नौ सेक्टर का जो चौक है, उसके बाद चलेंगे आगे, हम पहुँचेंगे नेवल, नेवल से फिर आगे घूम करके हम जाएंगे मैनमती, मैनमती के बाद बड़ा गांव, गीड़, इस तरह से आगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, आप देख सकते हैं इनेलो कार्यकर्ता थे, इनका बिल्कुल साफ तौर पर कहना है कि जो अभय चौटाला की जो Pariwartan yatra बारह तारीख को करनाल में, करनाल आईटीआई में उसका भव्य स्वागत होगा। उसके बाद इन्होंने जो रूट मा-, रूट बनाया है वो, अ, बसंत विहार से होते हैं, कुंजपुरा से होते हैं, विभिन्न Indri के जो गांव हैं उनमें जाएंगे और उनका भव्य स्वागत किया जाएगा। इनेलो पार्टी कार्यकर्ताओं की तरफ से पूरी तैयारी है और कार्यकर्ताओं में पूरी उत्सुकता दिखाई दे रही है। Indri से मैनपाल कश्यप, Punjab Kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।